नमस्कार दोस्तों, homeopathy with sachin में आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं आपको एक बहुत important homeopathic medicine, homeopathic remedy के बारे में बताने जा रहा हूं। रेमेडी का नाम है staphysagria. बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, बहुत प्रिस्क्राइब्ड रेमेडी है, लेकिन इसके बहुत रेड लाइन सिम्टम्स या बहुत अच्छे की नोट्स मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, जिनको अगर आप लोग समझ लेंगे तो बहुत आसानी से इसका सिलेक्शन हो जाएगा। रिलेट करके मैं जितनी भी मेडिसिन मैंने अब तक मटीरिया मेडिका में बताई है सबको रिलेट करके बताया, रिलेट करके ही इसको भी बताऊंगा ताकि समझना आसान रहे और homeopathic medicine को समझना रिलेट करके अगर हम करते हैं तो और भी आसान हो जाता है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या पहली बार आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सब्सक्राइब करने से मोटिवेशन मिलता है। साथ में जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहें। साथ में वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। आपके इम्पोर्टेंट कमेंट का इंतज़ार रहता है, कमेंट करिए। मैं कोशिश करता हूँ ज़्यादातर लोगों के कमेंट के जवाब दे सकूँ। चलिए खैर, staphysagria एक डीप एक्टिंग रेमेडी है, ऑफनली प्रिस्क्राइब रेमेडी है और मेल डोमिनेटिंग रेमेडी इसको कह सकते हैं। मतलब मेल पे या पुरुष पर्सन पे बहुत अच्छा इफेक्ट इसका रहता है, लेकिन दोनों को सजेस्ट किया जा सकता है। सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ इसका थोड़ा मेंटल सिम्टम समझते हैं staphysagria के। ये पेशेंट अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाता है, अपने अंदर जो कुछ है उसको जाहिर करने में इसको बहुत दिक्कत होती है। चाहे वो गुस्सा है, चाहे वो अफेक्शन है, चाहे वो कुछ भी है, इसको जाहिर करने में हमेशा प्रॉब्लम ही रहेगी। गुस्सा बहुत जल्दी आता है, थोड़ी सी बात पे आप इसको नाराज़ कर सकते हैं, थोड़ी सी बात पे staphysagria का जो पेशेंट है वो नाराज़ हो सकता है, लेकिन फिर वही है कि वो अंदर अंदर उसको रखेगा, जब बाहर जाहिर बहुत कम करता है। इसके अलावा इसको जो है डिस्क्रिमिनेशन या अन्याय किसी के साथ होता हुआ या खुद के साथ तो है, किसी और के साथ भी ये नहीं देख सकता है। मान लो जैसे कुछ लोग किसी बैंक की लाइन में लगे हुए हैं, कहीं बैंक्स में या कहीं भी लाइन में लगे हैं कुछ लोग, या टिकट खिड़की पे हैं और वहाँ आप देखते हैं, या मंदिर में भी हैं, आप कुछ लोगों की आदत होती है कि वो बीच में हमेशा घुसते हैं, लाइन के बीच में घुसते हैं। उस जगह staphysagria का जो पेशेंट होगा उसको बहुत गुस्सा आएगा। ऐसे लोग आपको कहीं देखने को मिलेंगे जो लाइन में लगे हुए इस टाइप की चीज़ों पे बहुत भड़कते हैं, बहुत गुस्सा करते हैं थोड़ा बहुत दिखाने के लिए। लेकिन अगर सामने वाला एक तरीके का एब्यूसिंग लैंग्वेज यूज़ करता है या सामने वाला उसका रेस्पेक्ट नहीं करता है तो उस कंडीशन में ये चुप हो जाएंगे, क्योंकि इनको अपनी रिस्पेक्ट काफ़ी ज़्यादा प्यारी है। दूसरा, कन्फ्लिक्ट होने से बचते हैं। फिजिकल होना तो बहुत दूर की बात है, तू तू मैं मैं होने की कंडीशन से भी ये बच लेना ही पसंद करते हैं, लेकिन गुस्सा जल्दी आएगा।
दूसरा, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, वो चीज़ इन पे लागू नहीं होती है, क्योंकि लोग क्या कहते हैं वो इनके लिए बहुत मैटर करता है। ऐसे लोग जो ये कहते हैं कि लोग क्या कहेंगे, हर बात में ऐसा कहते हैं, तो उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी ज़्यादातर केस में आपको staphysagria मिलेगी। मेरे बारे में कोई क्या बात कर रहा होगा, मेरे बारे में क्या बात चल रही होगी, या वो मेरे बारे में क्या कह रहे हैं, ये सब चीज़ें staphysagria के पेशेंट को बहुत मायने रखती हैं, बहुत मैटर करती हैं। इसके अलावा एक मेल पेशेंट की बहुत अच्छी रेमेडी है, खासकर मास्टरबेट करने वाले जो मेल पेशेंट हैं और उनको एक्सेसिव मास्टरबेशन जो है करने के बाद में जो समस्याएं देखने को मिलती हैं, खासकर कमर में दर्द होना, लेथार्जीनेस बने रहने की सिचुएशन है, आंखों की रोशनी कम हो जाने की सिचुएशन है, बाल बहुत ज़्यादा गिरने की कंडीशन है, उसमें भी उन लोगों के लिए भी staphysagria बहुत अच्छी रेमेडी है। इसके अलावा ये पेशेंट बहुत एक्साइटमेंट रखता है एक फीमेल पेशेंट के प्रति, और सेक्सुअल एक्साइटमेंट इसमें देखने को मिलेगा। लेकिन वही है कि एक्सप्रेसिव चीज़ों की कमी है, एक्सप्रेस नहीं, अपने आप को जाहिर नहीं, थोपना तो बहुत दूर की बात है, अपने आप को जाहिर करने की सिचुएशन में ये पेशेंट नहीं रहता है staphysagria का। ये बड़ी सिचुएशन है इस पेशेंट की जो मैंने अभी आपको बताई, खासकर मेल पेशेंट में अगर है। बच्चों में भी बहुत अच्छे सिम्टम है इसका। एक बच्चा है जो छोटी छोटी चीज़ों के लिए रोता है, चीज़ों के लिए रोएगा, जिद करेगा बहुत ज़्यादा, लेकिन वही चीज़ रोने के बाद जब आप उसको देंगे तो उसको रिफ्यूज़ कर देगा, उसको मना करेगा। इंसल्ट होने से बहुत डरता है, ये मैंने आपको बताया। बच्चे में भी आपको ये चीज़ें देखने को मिलेगी कि वो बहुत सेंसिटिव रहेगा इंसल्टिंग चीज़ों के प्रति, अब्यूसिंग चीज़ों के प्रति। गुस्सा भले ही जल्दी आएगा बच्चे को, जैसे मैंने बताया कि उन्हीं चीज़ों को ये एक्सेप्ट करने से मना करेगा जिनको ये लगातार मांग रहा है। एक्सप्रेसिव नहीं होगा, अपने जो एक्सप्रेशन है वो नहीं कर पाएगा, वो एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा, मतलब अपने आप को जो उसके अंदर फीलिंग है उसको नहीं बता पाएगा। इसके अलावा आंखों में चालजन जैसी जो सिचुएशन है, गुहेरी जिसको हम बोलते हैं, गुहेरी बार बार किसी को हो रही है, बार बार होती है, तो उसकी टेंडेंसी को भी ये ब्रेक कर सकती है, करती है staphysagria. खासकर ऐसे लोगों को staphysagria ही दिया जाता है। ऐसे बच्चे जो स्टैमरिंग करने लगते हैं, हकलाने लगते हैं, बात में रुक रुक के बोलने लगते हैं, उसकी बहुत अच्छी रेमेडी है staphysagria. ऐसे बच्चों को अगर 200 पोटेंसी में staphysagria कुछ दिन तक दिन में एक बार दे दी जाए तो बहुत अच्छे तरीके से इन लोगों को staphysagria से आराम होता है। हकलाने की सिचुएशन बहुत सारे लोग, बहुत सारे बच्चों की मैंने ठीक कही है स्ट्रामोनियम और केवल staphysagria से। staphysagria 200 पोटेंसी दिन में एक बार, 2-2 4-4 गोली, और स्ट्रामोनियम 30 पोटेंसी की कुछ बूंदे जीभ पे जो है लगातार देते रहने से बहुत जल्दी ज़्यादातर बच्चों की जो स्टैमरिंग है, खासकर आदतन जो है वो तो हमेशा के लिए छूट जाती है। किसी के फैमिली में हेरिडिटरी है उसमें थोड़ा टाइम लगता है, सेलेक्ट भी करना पड़ता है, थूजा की ज़रूरत भी है, लेकिन जो आदतन है या जो बाद में शुरू हुई है वो आराम से ठीक हो जाती है। दांत निकलवाने के बाद जो दर्द होता है, किसी ने दांत निकलवाए हैं अपने, दांत खराब हो गया वो निकलवाया, उसके बाद दर्द होता है, उसमें staphysagria बहुत बढ़िया काम करती है। 200 पोटेंसी की 2 बूंदें सुबह शाम लेंगे तो बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं। इसके अलावा ऐसे लोग जिनको तंबाकू की बहुत ज़्यादा ललक है, बहुत ज़्यादा इच्छा तंबाकू की है और पेट ख़राब रहता है, दोनों चीज़ें एक साथ में है, पेट बहुत ख़राब रहता है, तंबाकू की बहुत ज़्यादा इच्छा है, ऐसे लोगों को जब आप देंगे staphysagria तो तंबाकू की इच्छा भी कम होगी और जो गैस्ट्रिक डिस्टर्बेंस है उन लोगों का वो भी ठीक होता चला जाएगा। तो तुतला कर बोलना, स्टैमरिंग बच्चों के लिए हो गया, तंबाकू हो गया, बच्चों के लिए जिद करना और फिर उसी चीज़ को मिलने पर रोना, ये सब चीज़ें इंडिकेशन करती हैं staphysagria का। और भी बहुत कुछ हो सकता है staphysagria के बारे में, लेकिन ये ऐसे कीनोट्स बताएं मैंने आपको, ऐसी सिंपल सिम्टम्स बताएं जिनके बेस पे आप staphysagria को बड़े आराम से सिलेक्ट कर सकते हैं। और staphysagria आप देखेंगे कि ये डायरेक्टली एकदम सीधे तरीके से मैच होती है। इन बेस को भी अगर आप याद कर लेंगे तो आपका सिलेक्शन बहुत ईजी हो जाएगा। ये था आज का वीडियो staphysagria पे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.